हालो एवरीवन नौव मुविंग तो एक्सराइज वन पॉइंट वान और आद फिलिन दा ब्लैंक्स आप देखो हमें फिलिन दा ब्लैंक्स जो करना है यहां लिख्छा है वन लैक इक्वल्स टू डैश तेन थाउजंड कि वन लैक जो है हमारा वो कितने टेन थाउजंड के तो सबसे पहले हम देखो कैसे करेंगे से 1 lakh में किती जीरो होती है 5 zeros 1 2 3 4 5 zeros right 10,000 में किती जीरो होती है 4 zeros 1 2 3 4 okay so अब मुझे इस 1 lakh को 10,000 यह जो 10,000 है कि कितने वह 10,000 की need है तो देखो कितने जरो होते हैं यहां 5 zeros है यहां 4 zeros है तो मुझे कितने 0 की जरू होते है 1 0 की that means यहां मुझे 10,000 that means कि यह जो 1 lakh है कब बनेगा 10,000 कब बनेगा जब यहां पे मैं एक 0 और insert कर दूँगी that means कि यहां आएगा 10,000 right now 1,000,000 equals to how much 100,000 मतलब कि 1,000,000 में पहले तो 1,000,000 में कितने 0 जरू आती है 6 zeros 3,4,5,6 zeros right अब 1,000,000 और यह 100,000 में कितने 0 होते है 5 zeros 1,2,3,4,5 अब आपको यह अगर जानना हो कि 100,000 में 5 zeros कहां से आई यह 1,000,000 में 6 zeros कैसे आई तो मेरा first video है chapter 1 का introduction part मैं उसमें जाके आप देख सकते हो वो आप अगर उसको देखके फिर यह वाला question करोगे वो बहुत ज्यादा clear हो जाएगा आपको कोई 0 का कोई आपको confusion नहीं रहेगा right तो देखो यहां 6 zeros है यहां 5 zeros है मुझे कितनी 0 की और जरूरत है 1 0 की that means कि 10,000,000 that means कि 1,000,000 जो होगा वो 10,000,000 के equal होगा 1 करोर में कितनी 0 होती है 7 zeros 1,2,3,4,5,6,7 और million में कितनी 0 होती है 6 1,2,3,4,5,6 तो 1 करोर को अगर मुझे इस million के equal करना हो तो मुझे कितनी 0 की जरूरत रहेगी 1 0 की that means 1 करोर is equal to 10,000 Now coming to other parts of first question 1 करोर is equals to dash millions अब देखो 1 करोर कितने millions के equal होगा तो 1 करोर में कितनी 0 होती है 7 0 1,2,3,4,5,6,7 0 right अब यह हमारा 1 करोर है अब million में कितनी 0 होती है 6 0 1,2,3,4,5,6 0 अब मुझे इस 1 करोर को 1 million मनाने के लिए कितनी 0 की जरूरत रहेगी 1 0 की तो that means अगर मैं इसमें 1 0 और एड कर दूंगी तो 1 करोर जो है वो million के equal होजेगा कितने million के 10 million के right so 1 करोर equals to 10 million okay now 1 million 1 million में किते zeros होती है 6 zeros 1,2,3,4,5,6 and लाक में किते zeros होती है 5 zeros 2,3,4,5 again 1 million को मुझे लाक में अगर कितने लाक के जरूरत पड़ेगी तो मुझे कितनी zeros चाहिए यहां पर 5 है यहां सीख सा तो 1 0 की जरूरत है तो यानि की 10 lakh तो 1 million equals to 10 lakh okay यह आपको यह लिखनी के जरूरत नहीं है यह आपको समझाने के लिए है okay this was the last part of this question now moving to the other question